बीटी नियूज के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूँ दर्भंगा सहर में आये दिनों कोई न कोई सरक जाम रहता है और सरक जाम होना दर्भंगा में अब आम दिनों की बात बन कर रहा गई है ऐसा ही सरक जाम रहा भी आईपी रोड मुख सरक में जहां एक और बेता से लेकर एमेल एकेडमिय स्कूल रोड मुख सरक जाम रहा तो दूसरी तरफ लहडिया सराय टावर के पास कचारी रोड भी जाम रहा इस सरक जाम के बज़े से लोग काफी समय तक लंबी दूरियों तक सरक जाम में फशे रहें वही गारियों की काफीला काफी दूर तक जाम में फशा रहा आखिर द्रभंगा सहरवासियों को कब सरक जाम की समस्य से निजात मिल पाएगी यह एक सवाल बन कर रह गया है सरक जाम की स्थिती से कब तक लोगों को निजात मिल पाएगा यह बात कहा नहीं जा सकता है सरक जाम नहीं लगे इसे रोकने के लिए कोई ठोस कदम उठाना काफी जरूरी हो चुका है ट्रैफिक विवस्थाक भी काफी चुस दुरुस्त करना परेगा सायद तब जाकर लोग सरक जाम से बस सकेंगे अब देखने वाली बात यहा है कि ट्रैफिक यातायात विवाग इसे कितनी गम्भीरता से लेते हैं और सरक जाम की समस्चा से दर्भंगा वास्यों को छुटकारा दिलाती है आज लोग सभा में दर्भंगा सांसर डॉक्टर गोपाल जी ठाकुन ने नियम 370 के तहत जन स्वास्त से जुड़े अती महत्पुन विशाय को संसत के पटल पर रखा है संसत डॉक्टर ठाकुन ने सभापती के माध्यान से केंद्रिय आयूस मंत्री से मिधिला के केंद्र दर्भंगा में अबस्तित इकल वता एबं देश के प्राचिंतव राजके राकाम आश्वर सिंग आयूस संसतान के रूफ में बिक्सित एबं समवर्धन करने का अनुरूत किया शांसर डॉक्टर ठाकुन ने कई एकर भूमी में फैले इस एतिहासिक संस्ता की अस्थापना एप महत्ता का जिक्र भी संस्ता में किया उन्होंने सदन में कहा कि दर्भंगा के में 1878 इस्वी में संचालित इस राज अस्पताल को दस एकर भूमी एवा म्भवन के साथ राज परिबार द्वारा आयुदिक आयूस चिक्ट्सा सिक्षा इवांसोथ को ध्यान में रखते हुए इन सबय के विकास तथा शं CherAIदन को ध्यान में रखते हुए राज के कामिस्वर सिंग आयूदिक चिक्ट्साले कामेश्वर नगर एवाम राज के महरानी रामेश्वरी भारती चीकित्सा बिज्ञान संस्तान मोहनपुर को तक्रीवन 20 एकर भूमी तता मकान 985 स्वी में दान में दिया गया था जिसमें आयरुवेदिक चीकित्सा सिक्षा एवाम सोथ का कारिय किया जा रहा था और वो रोपय की संपत्य के साथ भावन भूमी भीहार सरकार स्वास्थ विभाग को देने के बाद भी भारती चीकित्सा केंद परिशत दोरा निमतम मापदंडों को पुड़ा नहीं करने के कारण वर्स 2003 में ही उप्त संस्तान के सेक्षेनिक सोथ एवं अंतररंग चीकित्सा से रोगी यहां आते हैं उन्होंने कहा कि इस अस्पताल की अपनी राष्टी एवं अंतराष्टी ए अस्तर की काफी गरीमा और प्रतिष्टा थी यहां दर्भंगा महराज के काल में ही आयुरवेद योग नेचुरोप्रेथी जोती चीकित्सा एवं जरी भूठियो इत्या सोने वाल से उनके कर्याले में मुलाकात कर इन संस्थान के जिवनोधार की आग रखिया था शांसद ने कहा था कि भारतलकार आयुरवेदिक आयुस के समर्धन के लिए देश के बिभीन राज्यों में कई के निरिये संस्थान संचालित कर रही है उन्होंने कहा कि वर्तमान में बिष्भर में आयुरुवेदिक योग एवं नेचुरोफैतिक उपचार की मांग बढ़ी है ऐसे में इस संस्थान के पुना समर्धन और प्राराम हो जाने से बिहार सहित पर उसी राज के मरीजों को काफी फाइदा होगा संसथ ने कहा कि आयुरुवेदिक विष्भ का सबसे प्राचिंतम चिकित्सा पत्ति है और आयुष मंत्राले भारत सतकार्द और आयुष को जंजन तंग पहुचाने है तो पूरे भारत वर्स में अजादी का अमरित महत्सो भी मनाया जा रहा है उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेनर मोदी एवं आयुष मंत्री सरवानन सोनेवाल के कार्याले में पूरा विष्व योग और आयुरुवेदिक चिकित्सा के छेत्र में संपुन विष्व को रहा दिखाने का कार्य करेगा बीमार नहीं रहा लाचार हो रहा मुफ्त उपचार हड़ी नस रोग से संबंदी गंभीर बीमारियों का मुफ्त में इलाज इंतिजार किसका जाए सर्राफ और्थो एस्पाइन सेंटर और दर्श कराएं प्रधान मंत्री जनारों के योजना में अपना नाभ विष्व की स शब्से बरी स्वास सुपधा हो का उठाये लाब आधोनिक और्थो पेडिक सुपधा और्थो इसकोपी इस्पाइन सर्जरी ट्रक्ष्व का यादनी के लाज डॉक्र एसें सराफ डॉक्त आवशे के सराफ रीड हर्णी अनस रोग विसे सके डॉक्त प्र्यम्का बीस द्रभंगा सदर प्रखंड के प्रस्रिक्षन भवन में मंगलबार को पंचाईती राज विभाग के द्वरा नौनिर्वाचिर जन प्रतिनी धियों का तीन दिबस से प्रस्रिक्षन सिवीर के आवजन किया गया इस सिवीर का अवदघाटर अनसदर प्रमुक संबूसा दीप जलाकर किया इस सिवीर में पंचाईती राज पताधिकारी भारत भूसं गुप्ता और टेरेनर ने जन प्रतिनीद्यों को प्रस्रिक्षन दिया सिवीर में प्रमुक राकेश यादव आसा देवी सहित कई अन्य जन प्रतिनीद्य उपस्तित रहें केहां तो नागर का परसासन और एक हुआ गरामीन परसासन पर्सान तो नगर में वेयर साह होते हैं अ ही और ग्रामीन में जो इस पर होता है तो इसको तीन भागने पागने ग्राम एस्तर पर जो है या ग्राम या ग्रामों के समुग के अस्तर पर जो हो उसको बहुत ग्राम पर्शाज़ तो नगर परसासन होगा और नगर में आप जाते भी होगे तोहां के परसासन से हम लोगों का ये पंचाईती राज कुछ कोई देना दे उसका सब कुछ सेपरेट अब राग्या की ग्रामीन परसासन जहां से हम लोग शुरू होते हैं ग्राम अस्तर पर या छोटे-छोटे कई ग्रामों के समूह के अस्तर पर होता है उसको सबसे निचल प्रसासन काते हैं और उसका नाव है ग्राम पंचाइड जो से बलहा हुआ वासने पुर्वा कवीर्चक हुआ तर्धंगा सदर प्रखंड में पूल तेश पंचाइड सदर प्रखंड में तीन दिवस ये पंचाइड समीती सदस्यों का पर सिक्षन चल दा है जिसका उल्हाटन विद्वात में देद्वारा किया गया है इसमें सभी पंचाइड समीती सदस्यों को काम करने की परकिरिया है जो पंचाइड में किस तरह जमीनी अस्तर पर काम किया ज उस अभिकार का श्यान को फालन करना है और यो है उन्हें ट्रेनर में जो दो जिला से ट्रेनर आये हुए हैं और एक बीपी आरो भारत मुशन गुट्ता जी है वो अभी ट्रेनिंग देना ललित नडायन मिथलाप इस विद्धाले की आस्थापना के सुवन जनती के सुवफसर पर सी एम कॉलेज दरभंगा में पेंटिंग महदी रंगोली तथा वाद विवाद परतियो गीताओं का आयोजन सेमिनार हॉल में किया गया जिसमें प्रधानाचार डॉक्टर नील कुमार मंडल संयोजक, प्रफेसर मंजुर वाय बर्षट डॉक्टर आरेंज चोरचिया, प्रिक्छान यंतरक डॉक्टर मैंग सिरिवास्तव, डॉक्टर इना कुमारी, डॉक्टर सुरेंद भरदवाज, डॉक्टर सौूद आलम, एनेसद पतादीकारी, डॉक्टर अखिलेस कुमार राठोर, प्रसांत कुमार जा, डॉक्टर मनोच कुमार सिंग, डॉक्टर रजनिस सिंग, कौसल किसोर तथा अमरचीत कुमार सहित, असी से अधिक व्यक्तियों ने भाग लिया, प्रतियोगिता का उधगाटन करते हुए पक्ष और बिपक्ष दोना के मात्व कोरेखाकित करते हुए कहा कि इससे छात्रों के सोचने का दायरा बढ़ता है, उने कहा कि कोसिस करते रहने से ही सफलता मिलती है, छात्र वर्तमान समयकापुर्न प्योकर अपने जीवन में आगे बढ़े, महाविद्धाले के बरसे प्रतियोगिताओं से छात्रों को घबराना नहीं नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें कुछ लोग जीटते हैं, तो अधिकांस लोग सीखते हैं, परिक्षा नियंद्रक डॉक्टर मैंक स्रीवास्तब ने प्रतिभागियों को बढ़ाई एवं सुभकामना देते हुए कहा कि हमा जाया कुमारी पर्थम, बिशनु मिस्रा एवं मौम्मद, सरफराज दूतिय तथा, सफीना महफोज ने तिर्थिया अस्थान परापतिए. जबकि मेहदी परतियोगिता में गुडिया कुमारी परताम संजना दूतिय तता राज नंदनी एवं आतिवा रजा खान ने तीरतिय अस्तान परात किया वही रंगोली में राहूल कुमार पर्थाम गुडिया कुमारे दूतिया तता कल्याने कुमारी ने तिरतिया अस्तान परातिया जबकि पंटिक परतियोगिता में सफीना, माफूज, पर्थाम, काजल कुमारे दूतिया तता साक्षी फुरिया एबम शामभावी मिस्रा ने दूतिया अस्तान परातिया यहां पर आतर के बोलना ही अपने आपने बहुत बड़ी हिमत होती है और सबने अलग यूनिक प्रेजेंटेशन यहां रखा और सबसे हम लोगों ने कुछ ने कुछ रखा चीथा इसमें तो गुद लग फॉर नेक्स्ट कंपुटिशन और देस्ट ने हमें सिखाया कि परिवार की महत्ता सर्वो परी होती है संकत आता है कोई दूसरा काम आले दाया दे लेकिन परिवार यह बहुत महत्पुन है डाक्टर स्वास्त करनी पुलीस करनी की सेवा की क्या आहमियत होत उसके बाद कोबीद में एक सिख्षा में नया परियोग नहुआ हुआ वह बहुत सफल हुआ दरवंगा के सर्वसेष्ट इट उद्योग दीपक इट उद्योग दरवंगा विविन परकार की एको फ्रेंडली एवं सबसे सर्वसेष्ट पेपर ब्लोग चेकर टाइल्स, वेंटिलेटर एवं फ्लाई एस इट के लिए संपर करी तीपक इट उद्योग दरवंगा पता सादुपूर, अनन्दपूर, सादुपूर पत दरवंगा बिहार मुवाइन नंबर 9304081652 एवं 6200244427 ग्लोबल हेल्थ केर एंड डाइबेटीज रिसर्ट सेंटर जो बिहार में पहला अंतरराश्य तक्नीक एवं आधुनेक सुविधाओं से लेस सूपर स्पेशलिटी डाइबेटीज के इंदर है जहां एक छट के नीचे डाइबेटीज से संबंदित सारी सुभिधाई मौजूद हैं जैसे के डाइबेटीज हार्ट केर, डाइबेटीज आई केर, डाइबेटीज निूरो केर, डाइबेटीज फूट केर, डाइबेटीज फॉर्मेसी और डाइबेटीज परहुग शाला पता जीजस एंड मेरी स्कूल के पास रहम गंज, दर्बंगा, विहार विहार सरकार के कैबिनेट मंतरी संजय कुमार जा, जिबेश कुमार मिस्रा, आलोक रंजन जा, दर्बंगा, लोक सभा के सांसर डॉक्टर गोपाल जीठा को, नगर विधाक संजय सराबगी आदि को आमंतरित किया जाएगा, जबकि इस कारिये करम में लली तरड़ान मिथला विष्विद्धाले मं कामेश्वर सिंग, दर्बंगा संस्क्रीत, विष्विद्धाले के कुलपती, करमस, प्रफेसर सुरेंद परताप सिंग, एवं प्रफेसर ससीनात जाग की उपस्तिती रहेगी, उन्होंने बताए कि MMTM कोलेज परिशर में आवजित बैटाग में आठ तारीक कायोजित होने वाले तीन दिवसिये, मिथिला, विभूती, पर्व के स्वन जैनती वर सामारों की तैयारी की समिक्षा की गई की थिर शीयारी कायोड है।